Management by Exception, जिसको हम कंट्रोल बाय एक्सेप्शन भी कहते हैं, तो यहाँ पर एक्सेप्शन का मतलब होता है अपवाद। अब सपोज करिए कि जनरली क्या है कि हम सभी ह्यूमन बींग्स के एक हाथ में फाइव फिंगर्स होती हैं, ठीक, थंब हो गया, इंडेक्स हो गया, मिडिल फिंगर हो गया, रिंग फिंगर हो गया और लिटिल फिंगर हो गया। लेकिन अब यहाँ पर क्या है, ये जनरल रूल है कि ह्यूमन बॉडी में एक हाथ में पाँच फिंगर्स होंगी, लेकिन आपने देखा होगा कि कुछ लोगों को एक एक्स्ट्रा अंगूठा या फिर एक एक्स्ट्रा लिटिल फिंगर वहाँ पर होती है, यानी कि उनके हाथ में एक हाथ में छह फिंगर्स होती हैं। तो अगर आपसे कोई पूछे कि ह्यूमन बॉडी के एक हैंड में कितना जो है फिंगर होता है, तो आप छह नहीं बोलेंगे, आप पांच ही बोलेंगे। क्यों? क्योंकि वो जो किसी ह्यूमन बीइंग के एक हाथ में छह फिंगर्स हैं वो एक्सेप्शन है, वो अपवाद है, यानी कि वो रेयर केस है कि वो ऐसा होता नहीं है। लेकिन अगर किसी के हाथ में छह फिंगर्स हो गए तो वो एक्सेप्शन है, नहीं तो नॉर्मली सबके हाथ में पांच फिंगर्स ही होती हैं। तो एक्सेप्शन यानी कि अपवाद, यानी कि जो जनरल ट्रेंड चल रहा है, जो जनरल रूल है उससे बाहर है। आपने देखा होगा law of demand, law of demand क्या कहता है कि अगर जो है प्राइस बढ़ेगी तो डिमांड कम होगी, किसी प्रोडक्ट की प्राइस बढ़ेगी तो डिमांड कम होगी। लेकिन वहीं पर गिफन गुड्स में वेबलन इफेक्ट में क्या होता है कि वहां पर उल्टा होता है, प्राइस बढ़ती है तो डिमांड भी बढ़ती है। तो वो केस क्या हो गए, वो एक्सेप्शन हो गए, लॉ ऑफ डिमांड के एक्सेप्शन हो गए। क्लियर? एक्सेप्शन का मतलब समथिंग रेयर चीजें होना, वो एक्सेप्शन कहलाता है, अपवाद। क्लियर? तो अब हम यहाँ पर Management by Exception को समझते हैं। तो देखिए, जो नॉर्मल एवरेज बॉडी टेम्परेचर होती है हम ह्यूमन बींग्स की, वो होती है 37 डिग्री सेल्सियस, यानी 98.6 डिग्री फ़ारेनहाइट। लेकिन कुछ स्टडीज में दिखाया गया कि जो एक्सेप्टेबल रीजन होता है, एक्सेप्टेबल टेम्परेचर होता है, बॉडी टेम्परेचर, वो है 97 से 99 डिग्री फ़ारेनहाइट तक, यानी कि 36.1 डिग्री सेल्सियस से 37.2 डिग्री सेल्सियस तक। अगर इस रेंज में किसी भी ह्यूमन बॉडी का टेम्परेचर है तो उसको घबराने की जरूरत नहीं है, उसको कोई दिक्कत नहीं है, ये एक्सेप्टेबल वाइड रेंज है। लेकिन अगर किसी पर्सन का जो बॉडी टेम्परेचर है वो 97 डिग्री से कम जाता है या फिर 99 डिग्री फ़ारेनहाइट से ज़्यादा जाता है, यानी कि यहाँ पर कोई ना कोई सीरियस केस है, उसके साथ कोई ना कोई जो है यहाँ पर प्रॉब्लम है, तो इस केस में आप क्या करते हो, आप डॉक्टर के पास कंसल्टेशन के लिए जाते हो। डॉक्टर के पास जाओगे, वहाँ पर जो है डॉक्टर आपके टेस्ट करेगा, लिखेगा कि ब्लड टेस्ट करिए, ब्लड टेस्ट करेगा और ब्लड टेस्ट से कॉज यानी कि क्यों आपका बॉडी टेम्परेचर कम हुआ या फिर ज़्यादा हुआ है, उसके कॉज को फाइंड आउट करेगा और उसके अकॉर्डिंग फिर वहाँ पर ट्रीटमेंट देता है, आपको मेडिसिन प्रोवाइड करता है। तो यही चीज़ कहलाता है कंट्रोल बाय एक्सेप्शन, यानी कि Management by Exception. यानी कि अगर टेम्परेचर, बॉडी टेम्परेचर ज़्यादा हो गई तो वहाँ पर आप तुरंत जो है वहाँ पर ध्यान देते हो, बॉडी टेम्परेचर को कंट्रोल करने के लिए टेस्ट करते हो और उसको जो है ट्रीटमेंट वहाँ पर देते हो। इसी तरीके से ऑर्गेनाइजेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से बात करें, सपोज कि ऑर्गेनाइजेशन ने एक प्लान बनाया जिसमें उन्होंने बताया कि अगर टू परसेंट इंक्रीज होता है लेबर कॉस्ट में तो वो एक्सेप्टेबल रेंज ऑफ डिविएशन है, यानी कि अगर लेबर कॉस्ट में दो परसेंट का इंक्रीमेंट हो जाता है, यानी कि अभी तक जो लेबर कॉस्ट थी वो वन थाउजेंड थी, लेकिन अब जो है वहाँ पर क्या हो गया कि टू परसेंट का इंक्रीज हो गया, यानी कि उसमें ट्वेंटी ट्वेंटी रुपीज़ का इंक्रीमेंट हो गया। तो यानी कि यहाँ तक अगर हो रहा है तो कोई भी दिक्कत नहीं, कोई भी प्रॉब्लम वहाँ पर नहीं है, वो एक्सेप्टेबल है। लेकिन अगर लेबर कॉस्ट जो है वो जो रूल के अकॉर्डिंग जो प्लान बनाया था उसके अकॉर्डिंग दो परसेंट तक इंक्रीज होता है तो कोई दिक्कत नहीं, लेकिन दो परसेंट से ज़्यादा का इंक्रीज होता है, सपोज करिए कि चार या पाँच परसेंट इंक्रीज हो जाता है, तो ये जो है यहाँ पर सीरियस मैटर है और यहाँ पर जो है इमीडिएट एक्शन लेने की जरूरत होती है मैनेजमेंट को। तो इसी को कहते हैं management by exception. Clear? Exception क्या हो गया कि दो परसेंट से ज़्यादा इंक्रीज हो गया, तो अब यहाँ पर जो है मैनेजर्स को ध्यान देने वाली बात है, यहाँ पर ध्यान देना होगा और उसको कंट्रोल करना होगा। क्लियर? तो ये Management by Exception यानी कि कंट्रोल बाय एक्सेप्शन, कोई भी चीज़ हटके हुई तो तुरंत वहां पर उसको कंट्रोल करिए, उसको जो है ध्यान दीजिए, मेजर करिए, टेस्ट करिए और वहां पर जो है प्रॉपर ट्रीटमेंट वहां पर लगाइए। तो that is management by exception. Clear? तो इसका मतलब क्या हो गया, attending only to significant और exceptional deviation in the process of control. यानी कि यहाँ पर क्या होता है कि जो नॉर्मल रेंज है अगर वो चीज़ हो रही है जो हमने प्लान किया था कि दो परसेंट तक का इंक्रीज होता है तो कोई दिक्कत नहीं, तो अगर वन परसेंट इंक्रीज हुआ, वन पॉइंट फाइव परसेंट इंक्रीज होता है, दो परसेंट इंक्रीज होता है, डेविएशन होता है लेबर कॉस्ट में, तो इट्स ओके, तो वहाँ पर कोई ज़्यादा सीरियस इशू नहीं है, वो वहाँ पर कंट्रोल करने की जरूरत नहीं है। लेकिन अगर दो परसेंट से इंक्रीज ज़्यादा हो जाता है, तीन परसेंट, चार परसेंट, पाँच परसेंट, तो वहाँ पर फिर मैनेजर्स को रिक्वायरमेंट होती है कि उसको कंट्रोल करें। क्लियर? तो अटेंडिंग ओनली टू सिग्निफिकेंट और exceptional deviation in the process of control, यानी कि अगर सिग्निफिकेंट इंक्रीज होता है या फिर एक्सेप्शनल डेविएशन होता है तो फिर वहां पर कंट्रोल करने की जरूरत होती है। दो परसेंट से ज़्यादा का इंक्रीज हुआ तो वहां पर कंट्रोल करने की जरूरत है, दो परसेंट या फिर दो परसेंट से कम हो रहा है तो इट्स ओके, क्योंकि हमने वो रेंज बना ही रखा है, वो एक्सेप्टेबल चेंजेस है। Clear? Allows employ to work more independently and only involve their managers on specific issues और एक्सेप्शन टू नॉर्मल ऑपरेशन। यानी कि सपोज करिए कि जो डिपार्टमेंट हेड थे उनको पता था कि दो परसेंट तक का लेबर कॉस्ट इंक्रीज हो रहा है तो कोई बात नहीं, तो दो परसेंट तक का अगर लेबर कॉस्ट इंक्रीज हो रहा है तो उसमें जो डिपार्टमेंटल हेड है वो खुद कंट्रोल कर सकते हैं। लेकिन दो परसेंट से जैसे ही ज़्यादा इंक्रीज होगा, तीन चार पाँच परसेंट का इंक्रीज हो रहा है, तो वहां पर जो मैनेजर्स हैं उनको भी इन्वॉल्व किया जाता है। क्लियर? तो it aims at keeping the focus of the management on extremely important task and problems और areas in need of action. तो यहाँ पर Management by Exception में क्या होता है कि मैनेजर्स को तभी इन्वॉल्व किया जाता है, मैनेजमेंट को तभी इन्वॉल्व किया जाता है जब वहां पर कुछ एक्सेप्शन होता है, कोई इंपॉर्टेंट एक्सट्रीमली इंपॉर्टेंट टास्क होता है, फिर एक्सट्रीमली इंपॉर्टेंट प्रॉब्लम होता है, तभी वहां पर मैनेजमेंट को इन्वॉल्व किया जाता है, वरना जो बाकी जनरल डेली वाले प्रॉब्लम्स हैं उनको जो है लोअर लेवल पे सॉल्व कर लिया जाता है। क्लियर? तो Management by Exception ये स्टाइल ऑफ बिजनेस मैनेजमेंट है जो कि फोकस करता है identifying and handling the cases that deviate from the norm, यानी कि जो ऑर्गेनाइजेशन ने नॉर्म बनाया अगर उससे डेविएशन होता है तब जो है वहां पर मैनेजमेंट किया जाता है। क्लियर? जैसे कि दो परसेंट तक का एक्सेप्टेबल रीजन है, ये नॉर्म बना लिया, ये प्लान बना लिया, अगर दो परसेंट से ज़्यादा का चेंज हो रहा है तो वहां पर जो है वहां पर मैनेजमेंट की कंट्रोल की टेक्निक की जरूरत पड़ती है। क्लियर? बात कर ले process of management by exception की, तो सबसे पहले आप यहाँ पे क्या करेंगे, आइडेंटिफाइंग एंड डिस्क्राइबिंग की रिजल्ट एरिया, यानी कि आपके जो की रिजल्ट एरिया है, की इंपॉर्टेंट फैक्टर्स हैं, उनको पहले आइडेंटिफाई करो, उसको डिस्क्राइब करो, यानी कि कौन से ऐसे फैक्टर हैं जो कि इंपॉर्टेंट है और जिस पे ध्यान देने की जरूरत है। तो जैसे कि लेबर कॉस्ट इंक्रीज हो रहा है तो ये इंपॉर्टेंट फैक्टर है लेबर कॉस्ट, तो लेबर कॉस्ट आपने बता दिया कि दो परसेंट तक है, दो परसेंट तक इंक्रीज हो रहा है तो इट्स ओके, लेकिन दो परसेंट से जैसे ज़्यादा इंक्रीज होगा, तीन चार पाँच होगा, तो वहाँ पर उसको कंट्रोल करने की जरूरत पड़ेगी।
तो establishing standard and determining an acceptable level of deviation, जो हमने बताया कि 2% आपने स्टैंडर्ड बना दिया कि 2% तक का लेबर कॉस्ट इंक्रीज हो रहा है, इट्स ओके, वो एक्सेप्टेबल लेवल ऑफ डेविएशन है। क्लियर, तो आपने एस्टेब्लिश कर दिया। Then making comparison of actual result with that of the expected और स्टैंडर्ड रिजल्ट। फिर आप देखोगे कि नेक्स्ट ईयर लेबर कॉस्ट कितना इंक्रीज हुआ और आपने जो स्टैंडर्ड बनाया था 2% वो देखोगे तो उसको कंपेयर करोगे। अगर वहां पर वेरिएंस है, असर्टेनिंग वेरिएंस, अगर आपने वेरिएंस देखा कि 2% आपने बनाया था नॉर्म और 2% ही है तो इट्स ओके, लेकिन 2% आपने नॉर्म बनाया था और वहां पर इंक्रीज हुआ है 4 या 5%, देन आप क्या करोगे, analyse the cause of such variance, उस डेविएशन, उस वेरिएंस की कॉज को आइडेंटिफाई करोगे और देन आप स्ट्रेटजी बनाओगे और जो नेसेसरी एक्शंस होंगे उसको लोगे जिससे कि जो इंक्रीज हो रहा है ज़्यादा लेबर कॉस्ट वो कंट्रोल किया जा सके। क्लियर, तो ये जो है पूरा process of management by exception होता है। क्लियर, तो आपको क्या करना है, पहले की रिजल्ट एरिया को आइडेंटिफाई कर लेना है, उसके लिए स्टैंडर्ड बना देना है, उसके लिए जो एक्सेप्टेबल लेवल ऑफ डेविएशन है उसको आइडेंटिफाई डिटरमाइन कर लेना है। फिर आपने जो बनाया रूल, आपने जो एक्सेप्टेबल लेवल बनाया है डेविएशन का, उससे और जो एक्चुअल रिजल्ट आया उसको कंपेयर करोगे और अगर वहां पर वेरिएंस है, चेंजेस है तो उस चेंजेस की कॉज को आइडेंटिफाई करोगे और उसको कंट्रोल करोगे। तो ये जो है पूरा प्रोसेस होता है Management by Exception का। तो अब इंपॉर्टेंस क्या है इसके Management by Exception के, तो देखिए it saves the time and effort of managers as they deal with only significant deviation. यानी कि यहाँ पर क्या है की, की फैक्टर्स जो होते हैं उनमें अगर डेविएशन होगा तभी जो है वहाँ पर मैनेजर्स जो है यहाँ पर, आ, जो है आते हैं और इन्वॉल्व होते हैं। तो इससे जो मैनेजर्स हैं उनका जो बाकी चीज़ों को डील करने में टाइम जो एफर्ट लगता है वो बच जाता है, उनको सिर्फ सिग्निफिकेंट डेविएशंस पे ही ध्यान देना होता है। It focuses managerial attention on important areas, thus there is better utilization of managerial talent. तो मैनेजर, Management by Exception में क्या होता है कि इंपॉर्टेंट एरियाज पे ही फोकस करते हैं, बाकी पे हम ध्यान नहीं देते, बाकी पे जो हमारे लोअर लेवल एम्प्लॉय हैं वही जो है उसको मैनेज कर लेते हैं। तो यहाँ पर जो इंपॉर्टेंट एरियाज है उसी पे फोकस करना पड़ता है, जिससे कि जो मैनेजरियल टैलेंट है उसका बेटर यूटिलाइजेशन होता है। The routine problem are left to the subordinates. Management by exception thus facilitates delegation of authority and increase morale of the employee. तो जब मैनेजर्स जो हैं वो सिर्फ इंपॉर्टेंट एरियाज पे ही फोकस करेंगे तो बाकी जो एरियाज हैं उसको डील करने के लिए सबॉर्डिनेट्स को पावर दे दिया जाता है। तो जब सबॉर्डिनेट्स को पावर दे दोगे तो सबॉर्डिनेट्स के बाद अथॉरिटी होगी तो उनका भी मोरल हाई होगा और जो मैनेजर्स हैं वो भी जो है अच्छे से परफॉर्म कर पाएंगे। It identifies critical problem which need timely action to keep the organisation in right track. तो Management by Exception में क्या होता है प्रोसेस, आपने देखा कि आप पहले की रिजल्ट एरिया को आइडेंटिफाई कर लेते हो, तो जब आप क्रिटिकल प्रॉब्लम्स है जो है उनको आइडेंटिफाई कर लोगे तो उस पर जो है आप टाइमली जो है वहां पर उसके लिए प्रिपेयर हो सकते हो, जिससे कि आपका ऑर्गेनाइजेशन सही पाथ पर चल रहा होगा। तो तो ये कुछ इंपॉर्टेंस है Management Exception के। इसके अलावा जो है आप दो और लिख सकते हैं, जैसे कि timely identification of exception and its causes, यानी कि जब आप Management by Exception करते हो तो आप टाइमली जो है एक्सेप्शंस को आइडेंटिफाई कर सकोगे, उनके कॉजेज को फाइंड आउट कर सकोगे और अगर कोई क्राइसिस आने वाली है तो उसको भी आप आइडेंटिफाई कर सकोगे और करेक्टिव एक्शंस वहाँ पर ले सकेंगे। तो ये जो है importance of management by exception होता है। क्लियर? तो Management by Exception में बस इतना ही है कि आप जो है क्रिटिकल पॉइंट्स को आइडेंटिफाई करते हो और उनमें जब भी डेविएशन होगा तो उसको लिए करेक्टिव एक्शन लोगे। Wish you all the best, keep watching.